हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? मैं शुभम पुरोहित, आपका Geography एजुकेटर, स्वागत करता हूं आपके favourite YouTube channel Magnet Brains पर। Magnet Brains जो कि फेमस है पूरे इंडिया में क्वालिटी कंटेंट सिस्टमेटिकली प्रोवाइड करने के लिए, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट, जहां पर किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक की सभी कक्षाएं आपको इंग्लिश मीडियम में और कक्षा छठवीं से लेकर बारहवीं तक की सभी कक्षाएं हिंदी माध्यम में प्रोवाइड की जाती हैं। साथ ही साथ आप अवेल कर सकते हैं ई बुक्स और ई नोट्स को भी, लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। हम लोग class 11th geography की भारत का भौतिक पर्यावरण इस बुक को कंप्लीट कर रहे थे। इसके साथ मैंने आप लोगों को पहला चैप्टर जो था वो स्टार्ट किया था, जिसका नाम है भारत की स्थिति। इस चैप्टर की दो वीडियो हम लोगों ने कंप्लीट करी थी और साथ ही साथ हम लोगों ने ncert सॉल्यूशन को भी कंप्लीट कर लिया था। इसके बाद हम लोगों ने कुछ एमसीक्यूज भी सॉल्व किए थे, लगभग 35 एमसीक्यूज मैंने आप लोगों को सॉल्व कराए थे ताकि आप लोगों की प्रैक्टिस वो बहुत अच्छे से हो सके। अब आगे की कड़ी में मैं आप लोगों के लिए कुछ most important questions जो हैं वो लेकर आया हूं। इस सीरीज में हम लोग ये देखेंगे कि कुछ सबसे ज्यादा आईएमपी क्वेश्चन जो मैंने आप, आप लोगों के लिए निकाले हैं, आप लोगों को इसकी प्रैक्टिस करनी है। तो इस सीरीज में मैंने आप लोगों के लिए कुछ एमसीक्यूज, कुछ अति लघुत्तरीय प्रश्न, कुछ लघुत्तरीय और कुछ दीर्घोत्तरीय प्रश्नों का संग्रह किया है। आप लोगों को किस तरीके से इन क्वेश्चंस को सॉल्व करना है, तो जैसे ही मैं स्लाइड को आगे बढ़ाऊंगा आप लोगों को वैकल्पिक क्वेश्चन में सबसे पहले जैसे ही कोई ऑप्शन खुलता है तो आप लोगों को वीडियो पॉज करनी है और उसका आंसर मन से खुद से देने की कोशिश करना है। नेक्स्ट स्लाइड में मैं उसका आंसर बताऊंगा, लेकिन आप लोगों को अपनी तैयारी को खुद चेक करना है और ये देखना है कि आपकी तैयारी कितनी परफेक्ट है। ठीक है, इसी तरह जब हम डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, सपोज करिए मैं अति लघुत्तरीय कोई प्रश्न आ, निकाल रहा हूं और उसमें कोई डेटा जो है वो आप लोगों से पूछा गया है, तो वही वीडियो आप लोगों को पॉज करनी है और अति लघुत्तरीय प्रश्नों का आंसर आप लोगों को देना है। अच्छा तो ये रहेगा कि अगर लघुत्तरीय और दीर्घोत्तरीय प्रश्नों को आप पहले खुद लिखकर देखें और उसके बाद यहां पर जो मैं आंसर बताता हूं उसके साथ मैच करें। ठीक है, तो आगे हम लोग स्टार्ट करते हैं सीरीज को, और जहां पर हम लोग देखने वाले हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। पहला जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो सीरीज है उसमें जो पहला क्वेश्चन है वो ये कि भारत के राज्यों का निम्नलिखित में से कौन सा एक युग्म सबसे पूर्वी और सबसे पश्चिमी राज्य को इंगित करता है। मैंने आप लोगों को पहले भी बताया है कि आप लोगों को मैप जो है इंडिया का बहुत अच्छे से रटा होना चाहिए। आप लोगों को यह देखना है कि सबसे पूर्वी और सबसे पश्चिमी राज्य कौन सा है। डायरेक्शन तो क्लियर है ना आप लोगों को कि ये वाली जो यदि हम डायरेक्शन बनाए तो ये ईस्ट है, ये वेस्ट है, ये नॉर्थ है और ये साउथ है। पूरब, पश्चिम, उत्तर और दक्षिण। आप लोगों को ये बताना है कि सबसे पूर्वी और सबसे पश्चिमी पश्चिमी जो राज्य है ये सबसे पूर्वी राज्य है और ये सबसे पश्चिमी। तो सबसे पूर्वी राज्य यदि हम लोग सबसे पहले देखें तो सबसे पूर्वी राज्य कौन सा है यहां पर आप लोगों को <coughs> बताना है।
सबसे पूर्वी राज्य कौन सा है? अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल नाम से ही स्पष्ट है, अरुणाचल मतलब सूर्य जहां से अरुण होता है, उदय होता है, तो वो है अरुणाचल प्रदेश। और सबसे अगर हम पश्चिमी राज्य की बात करें तो सबसे पश्चिमी राज्य है गुजरात। तो जब हम देशांतरीय विस्तार जो थे डिस्कस कर रहे थे तो उसमें मैंने आप लोगों को बताया था कि लगभग 30 डिग्री का जो डिफरेंस है और समय में जो डिफरेंस है वो लगभग दो घंटे का आ जाता है दोनों ही राज्यों में। ठीक है, तो बार बार एक ही एक क्वेश्चन जो है रिपीट हो रहा है अलग अलग अप्रोच के साथ। तो आप लोगों की जो सॉल्व करने की क्षमता है और साथ ही साथ कैपेसिटी है जो किसी भी चीज को सॉल्व करने, किस तरीके से हम आ, हमारी जो अप्रोच होने वाली है क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए, वो आप लोगों को जारी रखनी है यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कर्क रेखा निम्नलिखित में से किन राज्यों से होकर गुजरती है। तो जब हम फर्स्ट चैप्टर सॉल्व कर रहे थे तो वहां पर मैंने आप लोगों को बताया था कि कर्क रेखा जितने भी राज्यों से गुजरती है वो राज्य आप लोगों को याद रखने हैं। कर्क रेखा हम लोगों को यह भी पता है कि भारत को दो हिस्सों में क्या कर देती है, बांट देती है। यदि मैं एक रफ मैप बनाने की कोशिश करूं यहां पर तो ऐसी कुछ कर्क रेखा जो है वो निकलती है। तो अब इस लाइन में आप लोगों को देखना है कि साढ़े तेईस डिग्री जो उत्तरी अक्षांश जो लाइन है जिसको हम कर्क रेखा बोलते हैं, उस लाइन में कौन सा राज्य आ रहा होगा। इस लाइन में हमें डेफिनेटली पता है कि उत्तर प्रदेश तो नहीं आएगा, उत्तर प्रदेश थोड़ा सा क्या है ऊपर। तो ऑप्शन ए, बी और डी जो आंसर है, मतलब वन, टू और फोर जहां पर है वो आंसर हमारा क्या हो जाएगा सही, मतलब ऑप्शन ए इसका सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत और चीन के बीच सीमा रेखा को क्या कहा जाता है? बहुत बढ़िया क्वेश्चन है कि भारत और चीन के बीच जो बाउंड्री शेयर होती है उस बाउंड्री का नाम क्या है, यह हम लोगों को बताना है। <coughs> सबसे पहले आप मुझे ये बताइए कि भारत और चीन और भारत और पाकिस्तान की बाउंड्री आप लोगों को क्लियर है या नहीं है। भारत और चीन के बीच सीमा रेखा जो होती है उसको कहा जाता है मैकमोहन रेखा। क्या बोला जाता है? मैकमोहन रेखा। और भारत और पाकिस्तान के बीच जो सीमा रेखा है उसको कहा जाता है रेड क्लिफ लाइन या रेड क्लिफ रेखा। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option A McMahon line. Next question है कि भारत भारत के किस प्रदेश की सीमाएं तीन देशों क्रमशः नेपाल, भूटान एवं चीन से मिलती हैं। देखिए कितना अच्छा, कितना अच्छा क्वेश्चन है। यहां पर ये आपको आंसर देना है कि भारत का ऐसा कौन सा स्टेट है, ऐसा कौन सा राज्य है जिसकी सीमाएं तीन जो है देश उनसे मिलती है। तो एकमात्र स्टेट जो भारत का है वो है सिक्किम, जिसकी सीमाएं जो है वो तीन जो देश हैं उनसे मिलती है। और अब मैं इसके पहले वाली जो हम लोगों ने वीडियो सॉल्व करी थी उसमें मैंने आप लोगों को बताया था कि जो सेवन सिस्टर्स होती हैं, सेवन सिस्टर्स मतलब सात बहनें जो सात राज्यों को इंगित करती हैं, उसमें सिक्किम नहीं आता। सिक्किम लगभग लगभग थोड़ा सा अलग हो जाता है उन सात बहनों से। तो इसका इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन डी।
नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है, भारत के किस राज्य का समुद्री तट सबसे लंबा है? भारत के किस राज्य का समुद्री तट सबसे लंबा है? यदि आप लोगों ने शाहरुख खान साहब की एक मूवी देखी होगी रईस, उसमें उस मूवी में शाहरुख खान एक डायलॉग भी बोलते हैं ब्रिज के नीचे खड़े होकर कि हमको एक क्लास में मैडम ने बताया था कि भारत की जो भारत का एक गुजरात राज्य है जिसकी तटरेखा जो है वो सबसे लंबी है, और वो जो मूवी है वो भी गुजरात राज्य पर ही क्या थी, बेस्ड थी। तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन सी गुजरात। देखिए ये तो आप लोगों को याद रखना ही है कि किसकी तटरेखा जो है लंबी है, साथ ही साथ आप लोगों को ये याद रखनी है कि कितनी लंबी है। ये पूरा चार्ट मैंने जब आप लोगों को पहला चैप्टर सॉल्व करवा रहा था तो एक चार्ट मैंने आप लोगों को बनाकर दिया था, इसलिए वहीं से ये सारे क्वेश्चन जो हैं वो उठकर आ रहे हैं। भारत की स्थलीय सीमा कितनी लंबी है? अब हम अति लघुत्तरीय क्वेश्चंस पर आ गए हैं। अति लघुत्तरीय क्वेश्चन में आप लोगों की अप्रोच वही होने वाली है कि सबसे पहले ये जो क्वेश्चन है वो मैंने आप लोगों को लिख दिया है। अब स्क्रीन पॉज करिए और इसका आंसर दीजिए कि भारत की स्थलीय सीमा कितनी लंबी है। ध्यान रखिएगा, मैंने स्थलीय सीमा की यहां पर बात की है, मैंने सागरीय तट की बात नहीं की है। मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि कोस्ट लाइन कितनी लंबी है, मैं यहां पर स्थलीय सीमा की बात कर रहा हूं। भारत की जो स्थलीय सीमा है वो लगभग 15,200 किलोमीटर है। अब देखिए यहां पर स्थलीय सीमा का मतलब क्या है। स्थलीय सीमा का मतलब है कि यदि हम यहां से गुजरना स्टार्ट करें, मैं इंडिया का मैप नहीं बता रहा हूं, ये मैं बाउंड्री बता रहा हूं। स्थलीय सीमा मतलब ये जो लैंड लॉक्ड स्टेट है उनकी मैं बात कर रहा हूं। ये तो तटरेखा हो जाएगी, यहां पर मैं स्थलीय सीमा की बात करूंगा तो ये लगभग कितनी है, 15,200 किलोमीटर। ठीक है, ये क्वेश्चन गलत हो सकता है अगर आपके कॉन्सेप्ट जो हैं वो बहुत क्लियर नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दक्षिण में भारत का निकटतम पड़ोसी कौन है? एक नेबरहुड कंट्री हम लोगों को बतानी है जो इंडिया की सबसे ज्यादा निकट में पड़ोसी है। तो हम लोग को पता है कि भारत के सबसे निकट में जो देश पड़ता है वो पड़ता है श्रीलंका। और कौन सी स्ट्रीट यानी पाक जल डमरू या पाक जल संधि से जो है भारत श्रीलंका से अलग होता है, तो सबसे जो निकटतम पड़ोसी है वो है श्रीलंका, जो कि पाक जल डमरू मध्य द्वारा भारत से अलग होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दक्षिण की सबसे लंबी नदी का नाम बताएं। दक्षिण भारत की हम लोग को यह बताना है कि सबसे लंबी नदी कौन है। दक्षिण भारत की जो सबसे लंबी नदी है ना, वो नदी है गोदावरी। क्या नाम है? गोदावरी। इसका एक और नाम जो बुक में आप लोगों को देखने को मिलेगा, इसको बोला जाता है वृहद गंगा। क्या बोला जाता है? वृहद गंगा। जिस तरीके से जिस तरीके से गंगा उत्तरी भारत की सबसे बड़ी नदी है या भारत की सबसे बड़ी नदी है, उसी तरीके से दक्षिण भारत की जो सबसे बड़ी नदी है या जिसको कई बार प्रायद्वीपीय भारत भी बोल दिया जाता है। प्रायद्वीपीय भारत मतलब प्रायद्वीप किसको बोलते हैं? जो तीन ओर से समुद्र से घिरा होता है। तो प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी जो है वो है गोदावरी। ठीक है, तो इसका सही आंसर है गोदावरी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैकमोहन रेखा से आप क्या समझते हैं और ये क्या दर्शाता है? मैकमोहन लाइन, अब भी इसके पहले हम लोगों ने जब विकल्प सॉल्व कर रहे थे तब हम लोगों ने देखा था कि मैकमोहन जो लाइन है वो भारत और चीन के मध्य जो है सीमा रेखा को बताती है। भारत और चीन के बीच हिमालय की चोटी खड़ी हुई है। ये चीन और भारत को क्या करता है? हिमालय, हिमालय जो करता है अलग, वो भारत और चीन को क्या करता है? अलग करता है। हिमालय की इंपॉर्टेंस भी है ये कि डायरेक्ट कॉन्फ्लिक्ट जो इंडिया और चाइना में हो सकते हैं उसको रोकने के लिए भारत के पास एक हिमालय पर्वत है। उच्च हिमालय की इस चोटी को मैकमोहन लाइन के नाम से या मैकमोहन रेखा के नाम से जाना जाता है। यह भूटान के पूर्व में अवस्थित है। ठीक है, तो भारत और चीन के बीच एक नेचुरल जो बैरियर है वो है हिमालय पर्वत और उसी के साइड में मैकमोहन लाइन जो भूटान के पास से गुजरती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में प्रायद्वीपीय नदी प्रणाली पर एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखें। लघुत्तरीय क्वेश्चन है ये कि प्रायद्वीपीय नदी प्रणाली हम लोगों को देखनी है। प्रायद्वीपीय नदी प्रणाली जब हम आगे अपवाह तंत्र जब डिस्कस करेंगे तब हम लोग देखेंगे कि प्रायद्वीपीय भारत में कौन-कौन सी नदियां रहती हैं। दो भाग में हम प्रायद्वीपीय नदियों को जो है विभाजित कर सकते हैं या बांट सकते हैं। कुछ नदियां ऐसी होती हैं जो बंगाल की खाड़ी में अपना जल क्या ले जाती हैं, विसर्जित करती हैं या ले, ले जाती हैं। ऐसे ही कुछ नदियां ऐसी हैं जो बंगाल की खाड़ी में अपना जल ना ले जाकर अरब सागर में अपना जल विसर्जित करती हैं। तो दो भाग हो गए, दो पार्ट हो गए। क्या हो गया, एक तो हो गया अरब सागर में अपनी ज, अपना जल ले जाने वाली, और कुछ नदियां हो गई जो बंगाल की खाड़ी में अपना जल ले जाती हैं। तो भारत की जो अधिकतर नदियां हैं वो बंगाल की खाड़ी में अपना जल क्या करती हैं, विसर्जित करती हैं। इसके, इसके पीछे का जो कारण वो ये है कि भारत जो पूरा जो भारत है उसकी जो ढलान है, ढलान जो है वो थोड़ी सी टिल्ट है, झुकी हुई है दक्षिण पूर्वी साइड। ये दक्षिणी दिशा है, ये पूर्वी दिशा है। तो दक्षिण पूर्व की साइड जो भारत की ढलान है वो थोड़ी सी है, इसलिए भारत की जो अधिकतर नदियां हैं, चाहे वो गंगा, यमुना, रामगंगा, ब्रह्मपुत्र, ऐसी सैकड़ों नदियां हैं जो उत्तर से बहकर अपना जल कहां ले जाती हैं, वो बंग, जो बंगाल की खाड़ी में विसर्जित करती हैं। लेकिन कुछ नदियां अपवाद हैं, इनमें जो दो महत्वपूर्ण नदियां हैं जैसे कि नर्मदा और ताप्ती नदियां जो मध्य प्रदेश से निकलती हैं, वो अपना जल जो है वो बंगाल की खाड़ी में विसर्जित ना करके अरब सागर में अपना जल विसर्जित करती हैं। और इसके पीछे का कारण है भ्रंश घाटी, जिसको हम लोग रिफ्ट वैली बोलते हैं। कारण हम नेक्स्ट वीडियोस में जरूर समझेंगे। तो हम लोगों को बस जो हम लोगों ने यहाँ पर डायग्राम में समझा है वही चीज हम लोगों को यहाँ पर लिख देनी है, वही की वही। तो सबसे पहले मैं ये डायग्राम मिटा देता हूं ताकि आप लोगों को जो डिस्क्रिप्टिव आंसर हो वो क्लियर हो सके।
देखिए, प्रायद्वीपीय नदी तंत्र को दो भागों में विभाजित किया गया है, अरब सागर में गिरने वाली नदियां और बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली नदियां। अरब सागर में गिरने वाली नदियां हैं नर्मदा और तापी। तापी को ही ताप्ती भी बोला जाता है, ठीक है। ये दक्कन के पठार से निकलती हैं और पश्चिम की ओर अरब सागर में गिरती हैं। ये नदियां मुहाना बनाती हैं, डेल्टा नहीं। मुहाने का एक और नाम जो होता है उसे बोला जाता है एस्चुरी, ठीक है। क्या बोला जाता है? एस्चुरी। जो नदियां डेल्टा नहीं बनाती वो बनाती हैं एस्चुरी, ठीक है। डेल्टा और एस्चुरी में थोड़ा सा डिफरेंस है। नदियां जब सोर्स से जहां से अपना जल लेकर आती हैं, यदि अपने साथ कंकड़ पत्थर मिट्टी यदि ये सब लेकर आए और मुहाने के पास, समुद्र के पास जहां पर वो मिलती हैं, अपना यदि पूरा कचरा इकट्ठा कर दें तो उस चीज को बोला जाता है डेल्टा। और अगर जो कचरा वो लेकर आई हैं वो कचरा डायरेक्ट समुद्र में चला जाए तो उस, उस चीज को बोला जाता है एस्चुरी। तो यहां पर जो नर्मदा और तापी इन नदियों के बारे में जो खास बात है वो ये है कि नर्मदा और जो तापी नदियां हैं ये डेल्टा ना बनाकर क्या बनाती हैं, एस्चुरी बनाती हैं। बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली नदियां महानदी, गोदावरी, कृष्णा और कावेरी हैं। बंगाल की खाड़ी में जो नदियां गिरती हैं वो ये सभी नदियां गिरती हैं, इंक्लूडिंग गंगा नदी तंत्र में जो नदियां आती हैं वो भी। ये नदियां डेल्टा बनाती हैं। इनमें से अधिकांश प्रायद्वीपीय नदियां तेजी से बहती हैं और वे जल विद्युत उत्पादन के लिए आदर्श हैं। ये क्या लिखा हुआ है कि प्रायद्वीपीय भारत में जो नदियां हैं बहुत सी, वो बहुत तेजी में बहती हैं, बहुत छोटी-छोटी नदियां हैं। महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, ये बहुत छोटी-छोटी नदियां हैं और बहुत कम डिस्टेंस जो करती हैं, ट्रैवल करती हैं। बहुत देखिए, क्योंकि यहीं से निकलती हैं, पश्चिमी घाट या वेस्टर्न घाट जिसको हम बोलते हैं वहां से निकलती हैं और यहाँ पर अपना जल विसर्जित करती हैं। लेकिन ये बात हो रही है सिर्फ प्रायद्वीपीय नदियों के बारे में। उत्तर भारत की नदियां तो बड़ी हैं क्योंकि वो हिमालय से निकलती हैं और हिमालय से निकलने के बाद जब यहाँ जल ले जाएंगी तो वो तो ऑब्वियसली डिस्टेंस जो है वो ज्यादा ट्रेवल करेंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, दीर्घोत्तरीय क्वेश्चन है, ये बड़ा क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन के बारे में अपना दिमाग लगाना है आप लोगों को और खुद से आंसर करने की कोशिश करना है। वो ये कि भारत की केंद्रीय स्थिति हमारे लिए किस प्रकार लाभदायक है, इसे समझाओ। भारत की केंद्रीय स्थिति, मैंने आप लोगों को बताया था कि हिंद महासागर की जो लोकेशन है, हिंद महासागर में भारत की जो लोकेशन है वो कितनी स्ट्रेटेजिक लोकेशन है, कितनी रणनीतिक जगह पर जो है वो भारत पड़ता है। ऐसे ही एशिया में भी एक केंद्रीय स्थिति जो रखता है वो भारत रखता है। तो ये हमारे लिए किस प्रकार लाभदायक है? भाई कहीं और भी भारत हो जाता तो फिर उसके क्या नुकसान हो जाते, लेकिन आज जो भारत की केंद्रीय स्थिति है तो इसका कुछ ना कुछ फायदा तो हम लोगों को पता होना चाहिए कि क्या फायदा होता है। देखिए, इसीलिए मैंने आप लोगों को या, आ, बताया था कि आपके हाथ में जो होना चाहिए वो ग्लोबल मैप, वैश्विक मानचित्र हमेशा होना चाहिए। लेकिन मुझे पता है आप लोग स्टूडेंट्स हैं, कुछ स्टूडेंट्स ने तो ले लिया होगा ग्लोबल मैप, कुछ सोच रहे होंगे कि एक बार एग्जाम में फेल हो जाए फिर ले लेंगे। फेल होने की जो है अपने को वो नहीं करनी है, वेट नहीं करना है। बहुत सख्त लैंग्वेज में मैं बोल रहा हूं, फेल तो हम लोग नहीं होंगे, लेकिन हम लोगों को, हम लोगों की जो अप्रोच जो हम लोगों को रखनी है वो ये रखनी है कि हम लोग चीज़ों को समझते हुए आगे बढ़ें। इसलिए Geography एक ऐसा सब्जेक्ट है जो बहुत प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है। ऐसी कोई भी चीज़ यहाँ पर नहीं आने वाली जो आप लोगों ने नहीं देखी या जिस चीज़ से आप रूबरू नहीं होने वाले। यदि मैं यहाँ पर गंगा नदी तंत्र बताऊंगा तो आप लोग जीवन में कभी ना कभी गंगा नदी के पास जाएंगे और उस नदी को टच करेंगे, उस नदी का बहाव देखेंगे, वो नदी किस जगह से निकल रही है वहां भी जाना हो सकता है और कहां जा रही है वहां भी जाना हो सकता है। तो ऐसी कोई जगह नहीं है Geography में और ऐसी कोई चीज हम लोग यहां पर डिस्कस नहीं करेंगे जो जो जिस चीज के बारे में आपने सुना ना हो और जिसकी अप्रोच हम लोगों को नहीं पता है कि हम लोग कैसे पढ़ने वाले हैं। तो उसी अप्रोच को ध्यान में रखते हुए ही हम लोगों को इस क्वेश्चन का आंसर देना है कि भारत की केंद्रीय स्थिति हमारे लिए किस प्रकार लाभदायक है। देखिए, केंद्र में होने के कारण क्या होता है, भारत नजर रख पाता है पूरे व्यापार पर। देखिए, भारत की ये जो लोकेशन है यहां से देख पाता है कि भाई कौन सा जहाज निकल रहा है, कौन सा नहीं निकल रहा है हिंद महासागर में। फिर केंद्रीय स्थिति के कारण यहां पर देखिए बहुत सारे कई बार बंदरगाह बने होते हैं जिनको हम पोर्ट बोलते हैं। बहुत सारे बंदरगाह हैं। बंदरगाह होने के कारण क्या होता है, मछली उत्पादन होता है, व्यापार होता है, ठीक है। तो ये बहुत सारी चीजें हैं, कुछ भी आप जो है इस आंसर में लिख सकते हैं, लेकिन आंसर जो होना चाहिए वो बहुत ज्यादा सिस्टमेटिक होना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि कोई भी लाइन कहीं पर लिख दी। तो इस क्वेश्चन का आंसर देखते हैं। भौगोलिक दृष्टि से भारत एशिया महाद्वीप में केंद्रीय स्थान रखता है। यह स्थिति हमारे लिए कई मायनों में फायदेमंद है। भारत पूर्वी गोलार्ध में स्थित है। यूरोप और अमेरिका का पूर्वी भाग भारत से समान दूरी पर स्थित है। देखिए, केंद्र में है भारत, तो ऑब्वियसली इसका मतलब यह हुआ कि यूरोप और अमेरिका से जो डिस्टेंस पड़ता है भारत का लगभग लगभग सेम पड़ता है, लेकिन डिस्टेंस जो होता है वो यूरोप और अमेरिका का पूर्वी भाग। आप वैश्विक मानचित्र को खोलेंगे तो वहां पर अमेरिका का जो मैप है, इस तरीके से अमेरिका का अगर आप मैप देखेंगे यूएसए, तो इसका जो पूर्वी भाग है और यहां कहीं यूरोप है, इसका जो पूर्वी भाग है वो भारत से समान दूरी पर पड़ता है। भारत से क्या करता है, समान दूरी पर पड़ता है। अब आप लोग ये सोच रहे होंगे सर आप खुद बताइए, आपने यूएस यहां बनाया है और यूरोप जो है आपने यहां पर बनाया है, तो कैसे समान दूरी पर पड़ेगा? वीडियो को पॉज करिए और इस क्वेश्चन का आंसर खुद सोचिए कि देखिए मैंने यूएस तो यहां पर बनाया है, थोड़ा दूर बनाया है, यूरोप थोड़ा ऊपर है। ऑब्वियसली इस मैप में यदि मैं इस पर्टिकुलर मैप की बात करूं तो यहां पर तो यहां से तो यूरोप जो है वो पास दिख रहा है, तो फिर आप कैसे बोल रहे हैं सर कि यूरोप यूएस और जो यूरोप है उनका पूर्वी साइड भारत से समान दूरी पर पड़ेगा? स्टूडेंट्स, हम लोगों को पता है कि पृथ्वी जो है वो गोल है, गोल है तो अब हम यहां से भारत से यूएस यहां पर नहीं जाएंगे, अब हम हम लोग जाएंगे उस साइड से, ऑस्ट्रेलिया साइड से। जब आप मैप जो होता है वो हमारा फ्लैट होता है, फ्लैट मैप की वजह से ये चीजें ये डिस्टेंस दिख रहा है, लेकिन पृथ्वी तो क्या है, गोल है। भारत यदि हम फ्लाइट से उड़ना स्टार्ट करेंगे तो इस साइड से जाएंगे और वहां से ये डिस्टेंस जो है ये वाला और ये वाला लगभग समान पड़ेगा, इसलिए ये वाली लाइन लिखी हुई है।
रटना नहीं है, समझना है। मैं बार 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 आप लोगों को यही चीज बोल रहा हूं कि आप, हम लोगों की जो अप्रोच होने वाली है वो बहुत प्रैक्टिकल अप्रोच होने वाली है। मैं नहीं चाहता कि इलेवंथ और ट्वेल्थ के बाद जब वाप-, वापस से जब आप किसी कॉम्पिटिशन एग्जाम की तैयारी करें तो आप वापस से इस इन्हीं बुक को पढ़ें। यहीं पर हम सारे कॉन्सेप्ट जो है वो क्लियर करते हुए चलते हैं। कर्क रेखा भारत के मध्य से होकर गुजरती है, अतः भारत एक उष्ण कटिबंधीय देश है। देखिए कर्क रेखा हम लोगों को पता है कि भारत के कहां से निकलती है, बीच से निकलती है, और कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच जो है वो भारत का दक्षिणी हिस्सा पड़ता है, और ये वाला जो कटिबंध है इसको बोला जाता है उष्ण कटिबंध। क्या बोला जाता है? उष्ण कटिबंध। इस उष्ण कटिबंध में स्थित होने की वजह से बहुत सारी चीजें हैं जो भारत के लिए लाभदायक है। जैसे भारत बहुत ज्यादा सोलर लाइट प्राप्त करता है, सनलाइट बहुत ज्यादा मिलती है, सनलाइट मिलने की वजह से सोलर एनर्जी भी बहुत ज्यादा प्रोड्यूस कर सकता है भारत। इसलिए आज के समय में सौर गठबंधन भारत के नेतृत्व में बना हुआ है, जिसको क्या बोला जाता है? सोलर अलायंस गठबंधन, सोलर अलायंस, जिसको लीड कर रहे हैं हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी, जिसको लीड कर रहे हैं सौर गठबंधन को, भारत और फ्रांस के नेतृत्व में ये बना है। तो ये कैसे काम करता है? यदि भारत की स्थिति मान लो केंद्रीय स्थिति नहीं होती और भारत कहीं आ, कोई आइलैंड होता या कहीं नॉर्थ में कहीं उसकी स्थिति होती, तो क्या इस तरीके से सनलाइट भारत को मिलती? क्या उतनी सोलर लाइट भारत प्रोड्यूस करता? नहीं। भारत की स्थिति केंद्रीय होने के साथ साथ ये कर्क रेखा की जो स्थिति है जो भारत से गुजर रही है बीचों बीच से, ये साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ इसी को कर्क रेखा बोलते हैं और साढ़े तेईस डिग्री साउथ इसी को मकर रेखा बोलते हैं। तो इस वजह से भारत क्या है, उष्ण कटिबंध में स्थित है और इसके अलग अपने क्या होते हैं, फायदे होते हैं। भारत की एक लंबी तटरेखा है जो कई गहरे और प्राकृतिक जो कई गहरे और प्राकृतिक बंदरगाह जो करती है, प्रदान करती है। भारत की जो तटरेखा है ना, देखिए कितनी अच्छी तटरेखा है, कोस्ट लाइन जो है वो भारत की। यहां पर बहुत ज्यादा नेचुरल और कुछ मैनमेड जो हैं पोर्ट जो हैं वो हम लोगों के बने हुए हैं। ऑब्वियसली पोर्ट होंगे तो व्यापार तो होगा ही, तो ये समृद्ध व्यापार प्रदान करता है। ये वाली जो कोस्ट लाइन या तटरेखा है भारत को एक समृद्ध व्यापार प्रदान करने के लिए एक आदर्श <coughs> आदर्श स्थिति है। हिंद महासागर अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के लिए एक अनुकूल मार्ग प्रदान करता है। मैंने पहले ही बता दिया कि भारत की नजरों के सामने ही सारा ट्रेड जो होता है वो होता है। प्राकृतिक सीमाएं एक अलग दृष्टिकोण से अनुकूल रूप से स्थित हैं। प्राकृतिक सीमाएं कौन बनाता है भाई? हिमा, जो हिमालय है वो एक प्राकृतिक सीमा बनाता है किसके साथ? चीन के साथ, भूटान के साथ, नेपाल के साथ और वेस्ट में थोड़ा बहुत पाकिस्तान के साथ। विशाल हिमालय की श्रृंखला जलवायु संबंधी बाधा के रूप में कार्य करती है। यह उत्तरी भारत को ध्रुवीय ठंडी हवाओं से बचाता है। इस हिमालय की एक खास बात यह है कि क्या होता है ना, एक पर्टिकुलर मौसम में ठंड के समय भारत का तापमान तो थोड़ा सा कम रहता है। भारत का तापमान क्या रहता है, मतलब कम बोले तो ज्यादा गर्मी जो है जहां पर रहती है, भारत कंपैरेटिवली मैं गर्मी की बात कर रहा हूं, हॉट क्लाइमेट यहाँ का रहता है। लेकिन इसके ऊपर जो है तापमान जो होता है वो कम रहता है और यहाँ पर कोल्ड बहुत ज्यादा कोल्ड या ठंडी हवाएं जो होती हैं यहाँ पर होती हैं, साइबेरिया, रशिया का जो एरिया है, जहां पर ठंडी हवाएं होती हैं ना, वहां पर प्रेशर जो होता है वो बहुत ज्यादा होता है, ये आप फिजिक्स में पढ़े होंगे। और जहां पर गर्मी होती है वहां पर प्रेशर जो होता है, जो प्रेशर होता है वो क्या होता है, कम होता है, दबाव जो होता है वो कम होता है। ठंडी ठंडी जगह पर प्रेशर क्या होता है, ज्यादा होता है, दबाव ज्यादा होता है, और गर्म वाली जगह पर प्रेशर क्या होता है, कम होता है। और हवा चलने के लिए एक आदर्श स्थिति होती है कि हवा हमेशा वहीं से चलती है जहां पर प्रेशर क्या होता है, ज्यादा। ज्यादा प्रेशर से कम प्रेशर की जब की तरफ जब हवाएं चलेंगी, मतलब यहाँ पर ठंडी हवा है और यहाँ पर कैसी हवा है, यहाँ का जो क्लाइमेट है वो क्या है, कंपैरेटिवली गर्म। लेकिन हिमालय की वजह से ये वाली ठंडी हवाएं भारत के पास नहीं आ पाती, ये कितनी अच्छी बात है। अदरवाइज भारत का ये वाला जो एरिया है ना, ठंड में कुकड़ जाता, इतनी ठंड रहती है कि बहुत ज़्यादा नेगेटिव इंपैक्ट इसके पड़ते, ना खेती बाड़ी होती, ना लोग यहाँ पर रह पाते, ना यहाँ बिजनेस होता, कुछ नहीं होता अगर ये हिमालय हमारे पास नहीं होता। तो ये बहुत स्ट्रेटेजिक लोकेशन, बहुत अच्छी बात हमारे लिए गर्व का विषय है। थैंक यू भी बोलना चाहिए हम लोगों को प्रकृति को कि इतनी अच्छी चीज भारत के पास है। ठीक है, तो ये सारे फायदे हैं भारत की केंद्रीय स्थिति स्थिति के। तो ये सारी चीजें आप लोगों को थोड़ा ध्यान रखना है। तो दैट्स ऑल फॉर टुडे. आज हम लोगों ने most important questions देख लिए, कुछ मैंने वैकल्पिक क्वेश्चन आप लोगों को बताए, कुछ अति लघुत्तरीय, कुछ लघुत्तरीय और कुछ दीर्घोत्तरीय। तो इस तरीके से आपकी प्रैक्टिस जो है वो हम हर एक चैप्टर में हम लोगों की जो अप्रोच होने वाली है वो यही होने वाली है। ऐसा हम लोग नहीं करेंगे कि बुक का चैप्टर उठाया और सिर्फ ncert में जो क्वेश्चंस दिए हम वही सॉल्व करने लगे, नहीं, ncert के अलावा भी हम लोग बहुत ज्यादा क्वेश्चंस जो हैं वो सॉल्व करने वाले हैं, जो कि आप इस चैप्टर में देख ही चुके होंगे उसका ट्रेलर। और ट्रेलर क्या, मैंने तो आप लोगों को पूरी मूवी दिखा दी। <coughs> लगभग 35 क्वेश्चन हम लोगों ने सॉल्व किए थे एमसीक्यूज, और उसके साथ ncert सॉल्यूशन भी कर लिया था, और यहाँ पर जो मोस्ट इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चंस थे वो हम लोगों ने डिस्कस कर लिए। तो यही अप्रोच होने वाली है मेरी, यही अप्रोच होने वाली है मैग्नेट ब्रेन्स की। मैग्नेट ब्रेन्स जो कि प्रोवाइड करता है cbse के साथ साथ सारे बोर्ड को कवर करने वाले, सारे बोर्ड्स को कवर करता है, लगभग Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board, जिसमें वैदिक मैथ्स क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश कोर्सेज को भी कवर किया जाता है। यदि आप डे टू डे अपडेट लेना चाहते हैं कि मैग्नेट ब्रेन्स आपके लिए क्या कुछ नया ला रहा है, तो सारे सोशल मीडिया हैंडल से आप जुड़ सकते हैं, जिसमें यूट्यूब, फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर और टेलीग्राम जैसे चैनल आते हैं। यदि आपको ये सारे चैप्टर्स की जो ई बुक और ई नोट्स की लिंक चाहिए तो वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में क्या है, अवेलेबल है। उम्मीद है तो ये चैप्टर आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। Thank you, thank you so much.